Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो आज है 1 नवंबर और आज के सेशन में 1 नवंबर से संबंधित करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए सवाल है जिसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 102, 105, 111 या फिर 121। इस सवाल का आंसर आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और पहला सवाल है, खबरों में रहा वी सिक्सटी वन थर्टीन क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये है परमाणु बम, जिसका निर्माण कौन कर रहा है? तो इस बम को बना रहा है अमेरिका। और फ्रेंड्स ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो बम है जापान के हिरोशिमा पर गिराए गए बम से 24 गुना ज़्यादा ताकतवर होगा, जिसे नाम दिया गया है वी सिक्सटी वन थर्टीन। याद रखेंगे आप सभी। और ये बम अमेरिका का जो पुराना बम है वी सिक्सटी वन सेवन की जगह लेगा। इस परमाणु बम का जो वजन है वो 360 किलो टन होगा। ठीक है, तो आप याद रखेंगे इसे कौन विकसित कर रहा है? अमेरिका बना रहा है। अब डिस्कस कर लेते हैं परीक्षा उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। 18 मई 1974 को भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया था? पोखरण, राजस्थान में। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में भारत का पहला परमाणु परीक्षण हुआ था? इंदिरा गांधी जी के कार्यकाल में। जापान के हिरोशिमा शहर पर पहला परमाणु बम कब गिराया गया था? तो 6 अगस्त 1945 में गिराया गया था और नागासाकी पर 9 अगस्त 1945। भारतीय जो भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक हैं ये कौन है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इनका नाम काफ़ी महत्वपूर्ण है, डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा। इसके अलावा आपको याद होगा कि हाल ही में रूस ने 1966 की उस संधि से खुद को बाहर कर लिया है जिसके तहत दुनिया भर में परमाणु बम के परीक्षण पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। तो इस संधि से रूस बाहर आ गया है। परमाणु रिएक्टर में किस मॉडरेटर का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें ग्रेफाइट का यूज़ करते हैं। परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। किसी परमाणु के अंदर पाए जाने वाले तीन मौलिक कण हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है या किस सिद्धांत पर आधारित है? तो आप याद रखेंगे नाभिकीय संलयन पर आधारित है। रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? हेनरी बेकरल के द्वारा की गई थी। नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रण छड़ के रूप में उपयोग किया जाता है कैडमियम का। नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। अब आप मुझे बताएंगे कि रावत भाटा कहाँ पर आता है?
डिस्कस कर लेते हैं अमेरिका के बारे में, क्योंकि ये बम कौन बना रहा है? अमेरिका। तो मैप में आप लोकेशन देखेंगे, ये है अमेरिका। अमेरिका की जो कैपिटल है वो है वॉशिंगटन डीसी, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा याद रखेंगे अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, और नासा का हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है? तो वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। अमेरिका के वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है इनका नाम है जो बाइडन। वाइस प्रेसिडेंट कौन है? तो कमला हैरिस हैं। अमेरिका की करेंसी को डॉलर कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे डॉलर कहते हैं। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगला सवाल है कि भारत सरकार ने नौसेना के लिए राफेल जेट के नौसेना संस्करण के कितने विमान खरीदने के बारे में फ्रांस को सूचना दे दी है? तो फ्रेंड्स, भारत खरीद रहा है 26 विमान राफेल। किससे खरीद रहा है? तो आप याद रखेंगे फ्रांस से। राफेल कहाँ का है? तो फ्रांस का है, ठीक है। और इस युद्धक विमानों को ये जो भारत खरीद रहा है 26 विमान राफेल, इन्हें आईएनएस विक्रांत पर तैनात किया जाएगा। किस पर? आईएनएस विक्रांत पर। ये भी आपको याद रखना है। अब डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। हाल ही में भारतीय वायुसेना में किस फाइटर विमान को अंतिम विदाई दे दी गई है? तो आप याद रखेंगे फाइटर विमान मिग 21 को विदाई दे दी गई है। राफेल का निर्माण किस कंपनी ने किया है? तो डासॉल्ट के द्वारा किया गया है, जो कि फ्रांस की एक कंपनी है। भारतीय वायुसेना ने किस देश से दो मिराज 2000 लड़ाकू विमान खरीदे हैं? तो मिराज जो विमान है ये भी भारत ने फ्रांस से खरीदा है। भारतीय वायुसेना को किस देश से स्पाइक जो मिसाइलें हैं ये मिली हैं? तो ये हाल ही में इसराइल ने दी हैं, ठीक है। ब्रह्मोस क्या है? तो एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसका निर्माण भारत और रूस ने मिलकर किया है। M S sixty R multi role helicopter ये भारत ने किससे खरीदा है? तो अमेरिका से खरीदा है। सुखोई थर्टी एम के आई का निर्माण किन देशों ने मिलकर किया है? भारत और रूस ने मिलकर किया है। अपाचे हेलीकॉप्टर किस देश का है? तो अपाचे आता है कहाँ से? अमेरिका से। अब डिस्कस कर लेते हैं फ्रांस के बारे में। तो मैप में लोकेशन देखेंगे, ये है फ्रांस। फ्रांस कहाँ पर आता है? यूरोप महाद्वीप में आता है। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। पेरिस किस नदी के किनारे है? तो सीन नदी के किनारे है। फ्रांस की करेंसी को यूरो कहते हैं। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी वे ऑफ बिस्के, जो कि फ्रांस और स्पेन के बीच में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ठीक है, याद रखेंगे। अब आप मुझे बताएंगे कि पेरिस ओलंपिक कब होंगे?
दक्षिण अफ्रीका ने किसको हराकर चौथा विश्व रग्बी खिताब जीत लिया है? तो दक्षिण अफ्रीका ने हरा दिया है न्यूजीलैंड को। किसे हराकर जीता है? तो न्यूजीलैंड को। फ्रेंड्स याद रखेंगे, दक्षिण अफ्रीका रग्बी टीम जिसे क्या कहते हैं तो स्प्रिंग बॉक्स के नाम से जाना जाता है और इसने न्यूजीलैंड की रग्बी टीम जिसे ऑल ब्लैक्स के नाम से जाना जाता है इसे हराकर यह खिताब अपने नाम कर लिया है। अगर आपसे पूछा जाए कि फाइनल कहाँ पर हुआ था तो पेरिस के स्टेड डी फ्रांस में आयोजित किया गया था, यानी कि जो रग्बी प्रतियोगिता है इसका आयोजन फ्रांस में किया गया था। 2023 रग्बी विश्व कप फाइनल मैच किस स्टेडियम में आयोजित किया गया था? तो ये स्टेडियम आप याद रखेंगे पेरिस के स्टेड डी फ्रांस स्टेडियम में हुआ था। वेब एलिस कप किस खेल से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे रग्बी फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। 2027 रग्बी विश्व कप की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? ऑस्ट्रेलिया के द्वारा की जाएगी। दक्षिण अफ्रीका की रग्बी टीम के कप्तान का क्या नाम है? तो इनका नाम है सिया कोलेशी। देखिए रग्बी जो प्रतियोगिता है ये दो साल चार साल में एक बार होती है। अब ये प्रतियोगिता कब होगी? तो 2027 में होगी और इसकी मेज़बानी ऑस्ट्रेलिया करेगा, ये आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका की। तो मैप में आप लोकेशन देखेंगे, यह है दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका के बारे में क्या क्या याद रखेंगे? तो दक्षिण अफ्रीका के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है सिरिल रामाफोसा। दक्षिण अफ्रीका की दो राजधानियां हैं, जिसमें केपटाउन यहाँ की विधायी राजधानी है, प्रिटोरिया यहाँ की कार्यकारी राजधानी है। यहाँ की करेंसी को रैंड कहते हैं। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा राज्य अपने सभी चौदह जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो भारत का पहला राज्य बन गया है केरल। कौन बन गया है फ्रेंड्स? याद रखेंगे केरल। इडुक्की में हॉलमार्किंग केंद्र के उद्घाटन के साथ केरल अपने सभी चौदह जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। इन हॉलमार्किंग केंद्रों का उद्घाटन उपभोक्ताओं के लिए सोने के आभूषणों की गुणवत्ता और विश्वसनीयता सुनिश्चित करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। आभूषण के संदर्भ में हॉलमार्किंग योजना यानी कि BIS द्वारा इसे वर्ष 2000 में शुरू किया गया था। अब रिवीजन कर लेते हैं भारतीय मानक ब्यूरो के बारे में, क्योंकि यहाँ से सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो भारतीय मानक ब्यूरो की जो स्थापना है वो 23 दिसंबर 1986 में की गई थी। भारतीय मानक ब्यूरो का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में है। भारतीय मानक ब्यूरो के वर्तमान में महानिदेशक है प्रमोद कुमार तिवारी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का सैटेलाइट लॉन्च करेगा? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, अपना खुद का सैटेलाइट लॉन्च करने जा रहा है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। कौन सा? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, ठीक है। अब हम यहाँ पर रिवीजन करेंगे कुछ महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटी के बारे में जो कि सुर्खियों में रही थी। आप सभी को ज्ञात होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, या फिर कहें कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तेलंगाना में जो सर का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना की प्रक्रिया को मंजूरी दे दी है। ये विश्वविद्यालय कहाँ बनेगा? तेलंगाना में, ये आप अच्छे से याद कर लेंगे। भारतीय मूल के अमेरिकी अर्थशास्त्री जिनका नाम है राजा चेट्टी, इनको हार्वर्ड विश्वविद्यालय का जॉर्ज लेडली पुरस्कार दिया गया है हाल ही में। हायर जो टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा हाल ही में जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत की शीर्ष पर कौन सी यूनिवर्सिटी है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान है और ये कहाँ पर आता है? तो ये बेंगलोर कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 का बैलोन डी और फुटबॉल के सर्वोच्च पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, लियोनेल मेसी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और आठवीं बार इन्होंने यह पुरस्कार अपने नाम कर लिया है। लियोनेल मेसी एक बार फिर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर खिलाड़ी बन गए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि महिलाओं में यह पुरस्कार किसे मिला है, तो महिलाओं में मिला है एटेना बोनमती को। देखिए क्वेश्चन इस प्रकार से भी बन सकता है कि लियोनेल मेसी का संबंध किस खेल से है, तो आप याद रखेंगे ये फुटबॉल के काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं। अगला सवाल है कि मशरूम की नई प्रजाति की खोज कहाँ की गई है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मशरूम की जो नई प्रजाति है ये पश्चिमी घाट में मिली है। आप सभी जानते हैं कि पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है और केरल के शोधकर्ताओं ने यह खोज की है। फ्रेंड्स ये मशरूम की जो नई प्रजाति खोजी गई है इसका नाम आपको याद रखना है, इसका नाम है कैंडोलेमाइसिस अल्बोस्क्वामोसिस, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। तो यह खोज क्षेत्र की उल्लेखनीय जैव विविधता पर प्रकाश डालती है और देश में कवक विविधता की ओर खोज को प्रोत्साहित करती है। अब रिवीजन कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण खोजों के बारे में जो कि सुर्खियों में रही थी। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि जीएसआई द्वारा उड़ीसा में भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क खोजा गया है। दुनिया के सबसे बड़े जीवित पौधे की जो खोज है ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में की गई थी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य में 1200 साल पुराने लघु स्तूपों की खोज की? तो बिहार में नालंदा महाविहार के परिसर में यह खोज की गई थी। वैज्ञानिकों ने किस देश में जमी हुई झील के नीचे से लगभग 48,500 साल पुराने ज़ॉम्बी वायरस को पुनर्जीवित किया था? तो ये रूस के झील के नीचे से मिला था। और 600 मिलियन साल पुरानी नदी की बूंदें कहाँ मिली हैं? तो ये हिमालय में खोजी गई हैं।
अगला सवाल है कि ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट 2023 की मेज़बानी किसने की है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है दुबई में। कहाँ पर फ्रेंड्स? याद रखेंगे संयुक्त अरब अमीरात दुबई में। तो इसकी जो शुरुआत है वो इकतीस अक्टूबर से हुई थी और एक नवंबर तक ये आयोजित किया जाएगा दुबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में। फ्रेंड्स, ये एक प्रमुख इंटरनेशनल ट्रेड शो है जिसका आयोजन दुबई में किया जा रहा है। अगला सवाल है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटा दिया है? तो कैमन द्वीप, पनामा, जॉर्डन और अल्बानिया। आंसर होगा उपरोक्त सभी को हटा दिया गया है ग्रे लिस्ट से, तो ये आप याद रखेंगे। और कैमन द्वीप की जो राजधानी है वो है जॉर्ज टाउन। राजधानी आप याद कर लेंगे, पूछी जा सकती है। अब बात कर लेते हैं एफ ए टी एफ के बारे में, यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में। फ्रेंड्स, इसका गठन उन्नीस सौ नवासी में जी सेवन देशों की पेरिस में आयोजित बैठक में हुआ था। F A T F money laundering, terror funding जैसे मुद्दों पर दुनिया में विदाई और नियामक सुधार लाने के लिए एक आवश्यक राजनीतिक इच्छा शक्ति पैदा करने का काम करती है। याद रखेंगे, यह व्यक्तिगत मामलों को नहीं देखती है। तो जिन देशों को हटाया गया है उनकी लोकेशन मैप में देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि करंट का क्वेश्चन है तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कैमन द्वीप आइसलैंड आप याद रखेंगे, ये है कहाँ पर, देखिए गल्फ ऑफ मैक्सिको के जस्ट नीचे आप देखेंगे तो कैमन द्वीप आइसलैंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और इसकी जो कैपिटल है वो जॉर्ज टाउन है, जो कि आपको याद रखनी है। नेक्स्ट याद रखेंगे जॉर्डन। जॉर्डन की कैपिटल क्या है? तो अम्मान है। और देखिए ये डेड सी आप देख पा रहे होंगे, मृत सागर, दो देशों की सीमा लगती है, जॉर्डन और इसराइल की सीमा लगती है। क्वेश्चन फ्रेंड्स एग्जाम में कभी-कभार पूछ लिया जाता है। चार देश आपको दे दिए जाते हैं जिसमें से एक जॉर्डन होता है और पूछा जाता है कि इसमें से किस देश की सीमा मेडिटेरियन सी से नहीं लगती है। तो आप याद रखेंगे जॉर्डन की जो सीमा है ना वो मेडिटेरियन सी से नहीं लगती, ये है भूमध्य सागर और ये है जॉर्डन। तो जॉर्डन अक्सर ऑप्शन में दे दिया जाता है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो याद रखेंगे आप सभी। इसके बाद था अल्बानिया। तो अल्बानिया की लोकेशन देख सकते हैं, ये है अल्बानिया जो कि यूरोप महाद्वीप में आता है फ्रेंड्स। इसके बाद था पनामा। पनामा देश कहाँ पर है? तो आप सभी जानते हैं पनामा नहर से यहाँ पर है ना, और ये कैरिबियन सी ऊपर आपको दिखाई देगा। इसके अलावा पनामा की जो कैपिटल है वो पनामा सिटी है। और क्या क्या याद रखेंगे पनामा के बारे में? तो मध्य अमेरिका का सबसे दक्षिणतम राष्ट्र है। इसके अलावा पनामा की जो करेंसी है वो पनामियाई, बालबोआ और अमेरिकी डॉलर है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है नितो कार्टिजो। अगला सवाल है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है महेंद्र सिंह धोनी, जो कि एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं।
क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे भारत ने कुल 111 पदक जीते हैं। पैरा खेलों का जो आयोजन है वो चीन के हांगझो में किया गया था और भारत ने इसमें 111 पदक जीते हैं, जिनमें 29 स्वर्ण पदक हैं, 31 रजत पदक हैं और 51 इसमें कांस्य पदक हैं। एशियाई पैरा खेलों में यह भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है। अब रिवीजन कर लेते हैं टॉप 10 Statick GK क्वेश्चन। एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? 19 दिसंबर 1966 में। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? मनीला, फिलीपींस में है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? किलिमंजारो। एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिससे भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों अक्षांशीय रेखा गुजरती हैं, अफ्रीका महाद्वीप। दुनिया का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल है। अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन हैं? कालिदास। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? महानदी पर। भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। देखिए, पहला प्रवचन तो सारनाथ में दिया गया था और सबसे ज़्यादा जो प्रवचन दिए गए थे वो श्रावस्ती में दिए गए थे। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा की गई थी। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। अब आप सभी के लिए सवाल हैं जिनके आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। पहला सवाल है कि नीलवंडे बांध किस राज्य में स्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या फिर तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओटिस तूफान कहाँ पर आया था? मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या फिर भारत। भारत सॉरी कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल नहीं है? Kanha Kisli national park, Kaziranga national park, Sundarban national park, Keoladeo national park. Periyar national park किस प्रदेश में है? तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। तो फ्रेंड्स, इनके जो आंसर हैं वो आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर EXAMS ORBIT CLASSES से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ के अलावा Current Affairs से संबंधित जो भी अपडेट होता है वो ईजिली आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।